हेलो बच्चों, वेलकम टू डाउटनट। स्वागत है आप सबका डाउटनट की लाइव सोशल साइंस की क्लासेस में। मैं हूं अनुष्या, आपकी सोशल साइंस टीचर। एंड कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? आई होप आप सब ठीक हो एंड आई आल्सो होप कि बोर्ड्स की तैयारी आप बच्चों की बढ़िया तरीके से चल रही है। सो, आप बच्चों को पता ही है सीबीएसई ने फिलहाल आपके सैंपल पेपर्स को रिलीज कर दिया है। सो, आज की क्लास में हम यही करेंगे बेटा, सोशल साइंस के जो सैंपल पेपर्स हैं उनका इन डिटेल हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो सीबीएसई ने वैसे तो आपको सोल्यूशन के साथ ही आ, पेपर्स दिए हैं, पर कुछ आंसर्स ऐसे हैं जहाँ पे हम थोड़े से और इम्प्रूवमेंट्स को ऐड कर सकते हैं। इन डिटेल सारे सॉल्यूशंस को देखेंगे, कहाँ पे हम थोड़ा और इम्प्रूव कर सकते हैं, ये सारी चीजें हम आज के क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो सारे बच्चे जल्दी जल्दी ज्वाइन कर लो क्लास को, हम लोग अपना सैंपल पेपर स्टार्ट करते हैं। ओके, तो ज्वाइन कर लिया सारे बच्चों ने, सबको हाय, सबको हेलो, सबको गुड इवनिंग। स्टार्ट करते हैं सैंपल पेपर डिस्कशन, ठीक है। तो ये आप बच्चों का सैंपल पेपर का पहला पेज कुछ ऐसा दिख रहा है ना। तो कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं, पहले जनरल इंस्ट्रक्शंस को भी कवर कर लेते हैं, फिर हम अपने क्वेश्चंस को स्टार्ट करेंगे। तो अगर आपके पेपर की बात करें बेटा, तो आपका जो पेपर है वो फाइव सेक्शंस में डिवाइडेड है, section A, B, C, D and E, ठीक है। फाइव सेक्शंस में डिवाइडेड है। ऑल क्वेश्चंस आर कंपल्सरी। आपको बीच बीच में ऑप्शंस दे रखे हैं, जब वो ऑप्शंस आएंगे तब मैं आप बच्चों को बता दूंगी। ओके, चलो, तो सेक्शन ए में क्वेश्चन वन से लेके क्वेश्चन फाइव तक के सारे क्वेश्चन आपके सेक्शन ए के हैं और टू मार्क्स के होंगे सेक्शन ए के क्वेश्चंस, ठीक है। नेक्स्ट सेक्शन बी की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेके एट तक के जो क्वेश्चन है वो आपके सेक्शन बी के हैं और सेक्शन बी में थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। थ्री मार्क्स क्वेश्चंस होंगे सेक्शन बी में। अगर सेक्शन सी की बात करें तो क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन सेक्शन सी का पार्ट है। ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं, फाइव मार्क ईच आपको इन क्वेश्चंस में दिया जाएगा। Section D question number eleven and twelve ये केस बेस्ड क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो आपको एक मतलब पैराग्राफ सा दे दिया जाएगा, केस को पढ़ो और उसके बाद केस से रिलेटेड क्वेश्चंस को आप बच्चों को आंसर करना है। सेक्शन ई आपका मैप बेस्ड क्वेश्चन है, तो एक आपका हिस्ट्री का क्वेश्चन है उसमें, ठीक है, वन मार्क का हिस्ट्री का एक क्वेश्चन है और दो मार्क्स ज्योग्राफी के क्वेश्चन से हैं। स्टार्ट करते हैं हम अपना लेक्चर, ठीक है। तो शुरुआत सेक्शन ए से ही करेंगे। सेक्शन ए के बारे में अभी मैंने आप बच्चों को क्या बताया कि टू मार्क के क्वेश्चंस हैं सेक्शन ए में, ठीक है। तो सेक्शन ए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है आप बच्चों का? How did the non cooperation movement unfold in cities and towns of India? Non cooperation movement जो था हमारा, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को हम लोगों ने सिटीज एंड टाउन में कैसे फॉलो करा। अब ध्यान रखना, ये जो क्वेश्चन है बेटा ये टू मार्क्स का है, ठीक है। तो अगर आप आ, दो बहुत क्रिस्प पॉइंट्स लिख दोगे, दैट इज इनफ। ज्यादा ज्यादा से ज्यादा तीन या चार आप पॉइंट्स लिख दो, इतने सारे पॉइंट्स आपको लिखने की जरूरत नहीं है। पर हाँ, आपको सॉल्यूशन में इतने सारे पॉइंट्स दे रखे हैं ताकि आपको थोड़ा जिस्ट पता लग जाए कि इस क्वेश्चन में हमें किस टाइप के पॉइंट्स लिखने हैं। ओके, पॉइंट वाइज पॉइंट वाइज लिखोगे तो बढ़िया रहेगा। आ, मैं कहती हूँ सोशल साइंस में आप बच्चों को पॉइंट वाइज ही लिखना चाहिए आंसर, पर क्योंकि ये टू मार्क क्वेश्चन है तो आप पैराग्राफ में भी आंसर दे सकते हो। ठीक है, तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की अगर हम बात करें तो सिटीज में मिडिल क्लास के लोगों ने काफी ज्यादा पार्टिसिपेट करा। हम देखते हैं कि शहरों में जो मिडिल क्लास के लोग थे उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से पार्टिसिपेट करा था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में। और हमने ये तो इस चैप्टर में कवर कर ही रखा है कि आप जैसे जो स्टूडेंट्स थे, ठीक है, और ऐसे भी स्टूडेंट्स जो कॉलेज जाते थे, उन्होंने क्या करा, गवर्नमेंट कंट्रोल स्कूल और कॉलेजेस में जाना छोड़ दिया। ठीक है, क्योंकि नॉन कोऑपरेशन में हो क्या रहा था, हमने डिसाइड करा कि हम ब्रिटिशर्स के साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे। तो जो स्कूल के बच्चे हैं, जो कॉलेज के बच्चे हैं, उन लोगों ने क्या करा कि हमारे स्कूल्स तो गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही हैं, ब्रिटिशर्स कंट्रोल कर रहे हैं, तो इन्होंने स्कूल और कॉलेज जाना छोड़ दिया। ठीक है, जो टीचर्स थे उन्होंने भी रिजाइन कर दिया, उन्होंने कहा कि हमें ऐसे स्कूल में नहीं पढ़ाना जो गवर्नमेंट कंट्रोल्ड है। तो काफी सारी टीचर्स इस दौरान रिजाइन कर देती हैं। ठीक है, साथ ही साथ लॉयर्स, लॉयर्स ने क्या करा, अपना लीगल प्रैक्टिस छोड़ दिया, उन्होंने कोर्ट में जाना छोड़ दिया। ठीक है, उन्होंने भी रिजाइन कर दिया। ठीक है, और बहुत सारी जगह हम देखते हैं कि काउंसिल इलेक्शन को बॉयकॉट किया गया। काउंसिल इलेक्शन का टाइम पीरियड चल रहा था तो बहुत सारे लोगों ने क्या करा, काउंसिल इलेक्शन को बॉयकॉट करा और कहा कि हमें काउंसिल इलेक्शन में पार्ट ही नहीं लेना है। पर इसमें एक एक्सेप्शन है बेटा, ठीक है, याद रखना, मद्रास के लोगों ने ऐसा नहीं करा। मद्रास के लोगों ने कहा कि नहीं, काउंसिल इलेक्शन इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम लोग अगर काउंसिल इलेक्शन में पार्ट लेते हैं, काउंसिल के मेंबर्स बन जाते हैं, तो इंडियंस सिस्टम को अंदर से बदल सकते हैं। ऐसा मद्रास के लोगों का मानना था कि इलेक्शन में पार्ट लो, ज्यादा से ज्यादा इंडियंस काउंसिल का पार्ट बनो तो हम सिस्टम को अंदर से बदल सकते हैं। तो इस वजह से उन्होंने बॉयकॉट नहीं करा। बाकी ज्यादातर जो लोग थे उन्होंने कहा कि नहीं, हमें काउंसिल इलेक्शन में पार्ट नहीं लेना है। नेक्स्ट, आपको ये भी पता है कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में हमने क्या पढ़ा था कि जो फॉरेन गुड्स थे, मतलब ब्रिटिशर्स का जो भी सामान था, जैसे वो लोग अपने कंट्री के कपड़ों को बना के हमारे इंडिया में आके बेचते थे, हम लोगों ने क्या करा, उनके सारे सामानों का एक हीप बनाया, ठीक है, मतलब एक जगह पे कलेक्ट करा और हम जला देते थे उनके सारे सामान को। तो फॉरेन गुड्स को हमने बॉयकॉट करा, मना करा कि हमें चाहिए ही नहीं foreign goods. Liquor shop picketed, ठीक है, अल्कोहल के जो शॉप्स थे उनको पिकेट करा, मतलब एंट्रेंस को ब्लॉक कर दिया, लोगों को लिकर शॉप के अंदर नहीं जाने देते थे हम। नेक्स्ट, ह्यूज बॉनफायर्स में, ये तो मैंने आपको बता दिया, बहुत बड़े बड़े बॉनफायर्स में जला दिया जाता था फॉरेन गुड को। ओके, चलो अब जरा जल्दी जल्दी सारे बच्चे बता दो मुझे कमेंट सेक्शन में, क्लियर है? फर्स्ट क्वेश्चन आ गया सबको समझ? ठीक है, ये आपका दो मार्क का क्वेश्चन है, इतने सारे पॉइंट्स आपको लिखने की जरूरत नहीं है, पर हाँ ताकि आपको पता चल जाए इस क्वेश्चन में क्या क्या लिखना आपको, मैंने आपको बता दिया। जल्दी जल्दी सारे बच्चे थम्स अप डाल दो। ओके, हाँ राखी, सुष्मिता, सबको क्लियर है? चलो बहुत ही बढ़िया, खुशी, ठीक है, सबने थम्स अप डाल दिया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, why is tourism considered as a trade? ये क्वेश्चन, अब देखो ये क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं है, ये क्वेश्चन आपको देख के क्लास टेंथ के जो बच्चे हैं वो थोड़े से नर्वस हो रहे होंगे कि ये थोड़ा अजीब सा क्वेश्चन है, तो इसे हम समझ लेते हैं। पहले टूरिज्म को हम ट्रेड क्यों मानते हैं? ठीक है, टूरिज्म हमें पता है जब भी हम कहीं पे घूमने जाते हैं तो हम टूरिज्म को ट्रेड क्यों मानते हैं? ट्रेड मतलब एक टाइप ऑफ बिजनेस है ना, जिसमें हम कोई चीज खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं। तो टूरिज्म को हम ट्रेड कैसे मान सकते हैं? देखो, अगर आप लोग कभी बाहर जाओगे घूमने, और आप में से काफी सारे बच्चे बाहर जाते रहते हैं घूमने के लिए, तो आपको पता है कि जब भी हम कहीं घूमने जाते हैं हम काफी सारा खर्चा करते हैं, है ना। हम लोग ट्रेन की टिकट्स खरीदते हैं या बस की टिकट खरीदते हैं, और जिस भी एरिया में घूमने गए हैं वहां का सामान खरीदते हैं, खाने के ऊपर खूब सारा खर्चा करते हैं। तो हाँ, obviously tourism can be considered as trade, है ना, क्योंकि टूरिज्म में हम लोग काफी सारा बिजनेस कर रहे हैं, और टूरिज्म जो इंडस्ट्री है बेटा, इसमें काफी सारे लोग एम्प्लॉयड भी हैं, काफी सारे लोग जॉब भी करते हैं टूरिज्म सेक्टर में, तो इसीलिए हम लोग टूरिज्म सेक्टर को ट्रेड की तरह कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। और टूरिज्म में पता है और क्या होता है, अगर हम इंडिया की बात करें तो जैसे इंडिया में क्या होता है, फॉरेनर्स इंडिया में आते हैं अलग अलग चीजें देखने के लिए, तो वो लोग क्या करते हैं, अपने करेंसी को यहाँ पे स्पेंड करते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत बढ़िया बात है। इसी चीज को हम कहते हैं कि ये फॉरेन एक्सचेंज लेके आए हैं, ठीक है। तो जब फॉरेनर्स हमारे इंडिया में आके हमारे टूरिज्म के ऊपर खर्चा करते हैं तो वो हमारे लिए एक बढ़िया बात है, ठीक है। नेक्स्ट, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डायरेक्टली एंगेज्ड हैं टूरिज्म इंडस्ट्री में। मैंने आपको बताया बहुत सारे लोग काम करते हैं इस इंडस्ट्री में। टूरिज्म की वजह से क्या होता है, हमारे लोकल हैंडीक्राफ्ट्स बिकते हैं। जैसे मान लो कोई फॉरेनर इंडिया में आ गए, उन्होंने हमारे यहाँ पॉटरी देखी या फिर कुछ और देखा, कोई कपड़ा देखा, तो हमारा जो लोकल आर्ट है, जो लो, लोकल हैंडीक्राफ्ट है, वो टूरिज्म की वजह से बहुत बढ़िया तरीके से बिक पाता है, ठीक है। नेक्स्ट, हमारे कंट्री में लोग आते हैं मेडिकल टूरिज्म के लिए, इको टूरिज्म के लिए, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ पे आके आयुर्वेदा का ट्रीटमेंट करा लेते हैं, ठीक है। एडवेंचर टूरिज्म के लिए भी आते हैं, अलग अलग एडवेंचर के लिए आते हैं, हमारे कल्चर को देखने के लिए आते हैं, यहाँ पे बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आते हैं। तो इन सारे रीजन के वजह से जब लोग यहाँ पे आते हैं तो वो खर्चा करते हैं, इसीलिए हम टूरिज्म को ट्रेड मान सकते हैं। इसके अलावा थोड़ा सा वैसे ये आपके सीबीएसई के आंसर्स में नहीं है, पर इसके अलावा आप बच्चे ये भी याद रखना कि हम लोग भी अगर किसी और स्टेट में जाएं फॉर टूरिज्म के पर्पस के लिए तो हम लोग भी खर्चा करते हैं, है ना। तो आप लोग जैसे अभी जिस भी स्टेट में हो, मान लो आप लोग यूपी में हो, उत्तर प्रदेश में हो, तो अगर आप लोग मान लो केरला जा रहे हो घूमने के लिए तो आप भी वहां पे खर्चा करोगे, तो टूरिज्म को हम एक ट्रेड मान सकते हैं। ठीक है, चलो जल्दी जल्दी थम्स अप डालो, आगे बढ़ते हैं अगर ये क्वेश्चन क्लियर है तो। ठीक है, हाँ जल्दी जल्दी सारे बच्चे थम्स अप डाल दो, फिर हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ओके, काफी सारे थम्स अप्स मुझे दिख गए, हमारे सारे बच्चे अच्छे से ध्यान से सुन रहे हैं। ओके, सबको क्लियर हो गया तो हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, differentiate between one party and two party system. One party system और टू पार्टी सिस्टम के बीच में आपको डिफरेंस बताना है, और ये तो मुझे लगता है सुपर इजी क्वेश्चन मिल गया आपको, है ना। चलो, तो वन पार्टी सिस्टम की अगर हम बात करें, वन पार्टी सिस्टम मतलब एक ऐसी कंट्री जहां पे चांसेस ये हैं कि एक ही पार्टी जीतेगी और पूरे कंट्री को संभाल लेगी। ठीक है, अक्सर मतलब हमें लगता है कि वन पार्टी सिस्टम मतलब ये होता है कि उस कंट्री में सिर्फ एक ही पॉलिटिकल पार्टी है, ऐसा नहीं है, और भी पॉलिटिकल पार्टीज हो सकती हैं, पर एक ही पॉलिटिकल पार्टी बार बार जीतती रहती है, उसी पॉलिटिकल पार्टी के चांसेस हैं उस कंट्री को बार बार संभालने के, रूल करने के, तो इसे हम वन पार्टी सिस्टम कहते हैं। ये रहता है चाइना में, ठीक है, जैसे चाइना में सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी को अलाउ किया जाता है रूल करने के लिए। ओके, अब हम अगर टू पार्टी सिस्टम की बात करें, टू पार्टी सिस्टम में क्या होता है, अब नाम से समझ आ रहा है टू पार्टी, ठीक है, दो पार्टीज हैं। अच्छा, इसी सिस्टम को ना हम लोग बाय पार्टी भी कहते हैं कई बार, ठीक है। सो टू पार्टी सिस्टम मतलब ऐसी कंट्री जहां पे दो मेन पॉलिटिकल पार्टीज के जीतने के चांसेस हैं। ऐसा नहीं है कि हर बार जीतने के चांसेस सिर्फ एक ही पॉलिटिकल पार्टी के हैं, यहाँ पे अब दो मेन पॉलिटिकल पार्टीज हैं, और ये होता है यूएसए में और यूके में, United Kingdom, United States of America, इन दो एरियाज में ये चीज होती है। ठीक है, अगर इंडिया की बात करें, आई एम श्योर इतना सुनने के बाद आप बच्चों के दिमाग में चल रहा होगा इंडिया में क्या है, वन पार्टी है, टू पार्टी है। इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम होता है। ठीक है, चलो ये भी क्लियर हो गया, एक और क्वेश्चन निपटा दिया। ठीक है, जल्दी जल्दी थम्स अप डालो, फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कोई डाउट नहीं है ना इसमें भी? हाँ, इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम होता है। ओके, चलो काफी सारे थम्स अप्स आ गए हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। State the role of Reserve Bank of India. Next question आपके सैंपल पेपर का ये है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का रोल बताओ। मतलब रोल का क्या मतलब है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जिनको हम आरबीआई कहते हैं, इनके फंक्शंस बताओ, ये लोग क्या काम करते हैं। ठीक है, तो point one, it issues currency notes on behalf of central government. Central government के बिहाफ पर ये लोग करेंसी नोट्स को इशू करते हैं हमारे कंट्री में। ठीक है, तो नोट को इशू करना आरबीआई का काम होता है। Next, Supervise the functioning of formal sources of loan. तो जो हमारे बैंक्स हैं, ठीक है, बैंक एक फॉर्मल सोर्स होता है जहां से आप जाके लोन ले सकते हो। तो क्या बैंक के लोग अच्छे से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ये सुपरवाइज करना आरबीआई का काम है। सुपरवाइज करना मतलब ऐसे नजर रखना कि वो लोग सही काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, तो ये भी करना आरबीआई का काम होता है। नेक्स्ट, आरबीआई ये भी मॉनिटर करते हैं कि क्या बैंक के लोग कैश बैलेंस को मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है। इसमें आप ऐसे समझो आरबीआई के लोग ये भी देखते हैं कि क्या बैंक सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा, आ, कहीं ये लोग बैंकरप्ट तो नहीं होने वाले, ठीक है। तो ये सारी चीजें भी नोट करना, नजर रखना आरबीआई का काम होता है। नेक्स्ट, आरबीआई के लोग ये भी चेक करते हैं कि कहीं बैंक के लोग ऐसा तो नहीं कर रहे कि सिर्फ लोन उन लोगों को दे रहे हैं जो बहुत बड़ी बड़ी कंपनी के हैं, जो बहुत प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस चलाते हैं, और क्या कहीं ये छोटे कल्टीवेटर्स या फिर छोटे बिजनेसेस को परेशान तो नहीं कर रहे, उनको लोन देने से मना तो नहीं कर रहे, ये सब भी देखना आरबीआई का काम होता है, ठीक है। अगेन टू मार्क का क्वेश्चन है, यहाँ पे अभी चार पॉइंट्स दे रखे हैं, तो आप लोगों को जो भी पॉइंट बढ़िया लगे, इसके अलावा भी अगर आप कोई और पॉइंट ऐड करना चाहो तो आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। भावना आ गया समझ, ग्रेट। चलो सो जल्दी जल्दी थम्स अप डालो, फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है। जल्दी जल्दी सबको समझ आ गया, विवेक ने इजी पीजी लिख दिया है। जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओके, रुद्र, अमन, सुष्मिता, काफी सारे बच्चों ने थम्स अप डाल दिया, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप बच्चों को एक टेबल दे रखा है, ठीक है। टेबल में कुछ डेटा दे रखा है, डेटा को देख के आपको बस इन क्वेश्चंस को आंसर करना है, ठीक है। तो अभी इस टेबल को भी देखेंगे, पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि 2015 से लेके 2016 एंड 2019 से लेके 2020 के अगर हम डेटा को देखें तो आपको रिडक्शन दिखेगा, ठीक है। जैसे आ, ये ईयर है और आपको यहाँ पे बताया गया है कि इस साल में कितना प्रोडक्शन हुआ स्टील का। तो 2015 से लेके 16 के टाइम पे 106.6 मिलियन टन्स प्रोडक्शन हुआ है, ठीक है। 2019 से लेके 20 की अगर हम बात करें तो 102.62 प्रोडक्शन हुआ है। तो यहाँ पे तो 106 था, यहाँ पे 102 है, तो इतना हमें मतलब मैथ्स हम लगा पा रहे हैं कि रिडक्शन हुआ है, है ना, कुछ कम हुआ है। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि कोई एक कारण बताओ आपको क्यों लगता है कि हमें ये रिडक्शन देखने को मिला, ठीक है। ऐसा क्या हुआ होगा जिसके वजह से स्टील की प्रोडक्शन रिड्यूस होने लग गई।
ओके, चलो तो वो देखते हैं। पॉइंट वन, इसमें आप लिख सकते हो हाई कॉस्ट के वजह से रिडक्शन आ रहा है। हाई कॉस्ट किस चीज का हाई कॉस्ट? अब स्टील बनाने के लिए भी हमें रॉ मटेरियल्स की जरूरत पड़ती है, तो रॉ मटेरियल्स का कॉस्ट बढ़ गया होगा, इसीलिए हमें रिडक्शन देखने को मिल रहा है। एक पॉइंट आप ये लिख सकते हो। नेक्स्ट, कोकिंग कोल की जरूरत पड़ती है स्टील बनाने के लिए, और ये कोकिंग कोल बहुत ही लिमिटेड होता है, इस वजह से भी, क्योंकि अगेन रॉ मटेरियल लिमिटेड है, इस वजह से भी प्रोडक्शन में डिक्रीज आ सकता है। नेक्स्ट, लेबर्स जो है, इंडिया में वैसे तो बहुत सारे लेबर्स मिल जाते हैं, चीप लेबर्स भी मिल जाते हैं, उनको कम सैलरी पे लोग जल्दी से रख लेते हैं, पर हमारे लेबर्स की प्रोडक्टिविटी, ठीक है, काम करने की जो एफिशिएंसी है वो कम है, इस वजह से भी हम लोग देखते हैं कि मे बी हमारा जो प्रोडक्ट है वो रिड्यूस होता जा रहा है। इर्रेगुलर सप्लाई ऑफ एनर्जी, जो इंडस्ट्रीज हैं उनको इर्रेगुलरली एनर्जी सप्लाई किया जा रहा है, इस वजह से भी हम देखते हैं कि मे बी रिडक्शन हो सकता है। तो अगेन यहाँ पे चार पॉइंट्स हैं, जो भी पॉइंट आपको सबसे बढ़िया लगे या इसके अलावा भी कोई रेलेवेंट कोई बढ़िया पॉइंट आपके पास है तो आप ऐड कर सकते हो। ओके, हाँ, अनस्किल्ड लेबर, चलो ठीक है, यूपीएससी लवर ने भी ज्वाइन कर लिया, ठीक है। तो यहाँ तक आ गया सारे बच्चों को समझ। चलो बहुत सारे बच्चों ने थम्स अप डाल दिया। अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप बच्चों से पूछा जा रहा है, why is production and consumption of steel considered as an index of a country's development? ठीक है, तो अगर हमें ये पता लगाना हो ना बेटा कि एक कंट्री में डेवलपमेंट किस तरीके से हो रही है, हम लोग अक्सर क्या करते हैं, हम देखते हैं कि उस कंट्री में स्टील का प्रोडक्शन कैसा चल रहा है, स्टील का कंजम्पशन कैसा चल रहा है। ठीक है, तो स्टील का कंजम्पशन और प्रोडक्शन देख के हम कंट्री के डेवलपमेंट का अंदाजा लगा सकते हैं। पर ऐसा क्यों, ये आपसे इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। ऐसा इसीलिए क्योंकि स्टील बहुत सारे मटेरियल्स का रॉ मटेरियल होता है। ठीक है, तो स्टील एक बहुत ही बढ़िया रॉ मटेरियल है जिसको यूज करके हम बाकी इंडस्ट्रीज में काम कर सकते हैं। तो अगर स्टील बढ़िया तरीके से प्रोड्यूस हो रहा होगा तो बाकी इंडस्ट्रीज भी बढ़िया तरीके से काम कर पाएँगी। नेक्स्ट, स्टील को हम लोग एक्सपोर्ट भी करते हैं, ठीक है, तो इस वजह से भी हम इसे एज अ मेजर यूज करते हैं कंट्री की डेवलपमेंट देखने के लिए। ठीक है, it provides machinery for ensuring country's growth. जो मशीन्स बनती हैं, ठीक है, सेकेंडरी सेक्टर में जो भी मशीन्स बनती हैं उनमें भी स्टील को बहुत ज्यादा यूज किया जाता है, और हमें पता है अगर सेकेंडरी सेक्टर डेवलप होगा तो कंट्री का भी डेवलपमेंट होगा। तो ये तीन रीजंस हैं जिसके वजह से हम लोग मानते हैं कि स्टील को, स्टील के प्रोडक्शन को देख के हम अंदाजा लगा सकते हैं कि कंट्री में डेवलपमेंट कैसा चल रहा है। ओके, चलो तो जल्दी जल्दी अगेन सारे बच्चे थम्स अप डाल दो अगर यहाँ तक क्लियर है तो, फिर हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हाँ सुमिति वेरी गुड, चलो रुद्र थम्स अप डाल दिया, जल्दी जल्दी सारे बच्चे थम्स अप डाल दो, मुझे दिख जाए हमारे बच्चे अच्छे से ध्यान से सुन रहे हैं।
ओके, काफी सारे थम्स अप दिख गए हैं मुझे कमेंट सेक्शन में, तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलो, तो यहाँ तक हमने आपका सेक्शन ए फिनिश कर लिया है। सो, अब आई थिंक कि सेक्शन ए में से सारे क्वेश्चंस आप बच्चों को समझ आ गए हैं, अगर बोर्ड में आता है तो आप बच्चे संभाल लोगे, है ना। तो सेक्शन बी स्टार्ट करते हैं। सेक्शन बी आप बच्चों का तीन मार्क्स का है, ठीक है, मतलब अब जो क्वेश्चंस हैं वो सारे थ्री मार्क्स के होंगे। ओके, तो रेडी हो जाओ सारे बच्चे, स्टार्ट करते हैं हम अपना सेक्शन बी। ठीक है, चलो, तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका सेक्शन बी का? Why do most of the rural household still remain dependent on the informal source of credit? ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है कि आज के डेट में भी ज्यादातर जो विलेज एरियाज हैं, जो गांव के एरिया हैं, वहां पे आप देखोगे अगर लोगों को पैसे चाहिए तो वो लोग बैंक नहीं जाते, किसी इनफॉर्मल सोर्स के पास जाते हैं। इनफॉर्मल सोर्स मतलब किसी आ, दोस्त से पैसे उधार ले लिए, किसी रिलेटिव से पैसे ले लिए, ठीक है, जैसे गांव में होते हैं ना कुछ मनी लेंडर्स, मनी लेंडर्स से पैसे ले लिए। तो ऐसा क्यों करते हैं ज्यादा से ज्यादा लोग गांव में, ऐसा क्यों करते हैं, वो बैंक क्यों नहीं चले जाते? ठीक है, इसमें एक आंसर तो ये है, limited availability of banks in rural area. ठीक है, तो अगर हम आ, अपने इंडिया के विलेजेस की बात करें तो इंडिया के ज्यादातर विलेजेस में आसपास बैंक्स नहीं है, ठीक है, बैंक है ही नहीं, तो एक दिक्कत ये है। ठीक है, नेक्स्ट, अगर हम लोग बैंक जाते हैं तो हमें अलग अलग टाइप का पेपर वर्क करना पड़ता है, डॉक्यूमेंट्स भरने पड़ते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे जो रूरल एरिया के लोग हैं वो फंस जाते हैं। आपको पता होगा जैसे हमारे विलेजेस में ज्यादातर लोग तो अब भी मतलब अंगूठे को, थंब को, थंब प्रिंट लगा के साइन करते हैं, है ना, तो इनके लिए बैंक में जाके डॉक्यूमेंटेशन कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। नेक्स्ट, एब्सेंस ऑफ कोलेटरल। ठीक है, अगर आप लोन लो बैंक में तो अक्सर वो लोग कोई आ, आपका एसेट पकड़ लेते हैं, ठीक है, मतलब आ, आपको कुछ ना कुछ गिरवी रखना पड़ता है। तो जो रूरल बैकग्राउंड के लोग होते हैं अक्सर वो बहुत ज्यादा पुअर होते हैं, उनके पास कुछ होता ही नहीं कोलैटरल देने को, तो वो लोग बैंक नहीं जाते, इनफॉर्मल सोर्स से पैसों को उधार ले लेते हैं। ठीक है, next, rural people get easy loans from richer household. इनके लिए बहुत आसान होता है रिचर हाउस होल्ड से जाके आसानी से पैसे मांग लेना। उनको लगता है बैंक जाने से आसान काम ये है कि हम इनफॉर्मल सोर्स से पैसों को ले लें। ठीक है, तो ये पॉइंट्स आप लोग लिख सकते हो, याद रखना तीन मार्क का क्वेश्चन है। आ, तो आप या तो तीन बहुत ही परफेक्ट क्रिस्प पॉइंट्स लिखो या फिर ऐसे चार पॉइंट्स भी लिख सकते हो। ओके, चलो क्लियर हो गया, जल्दी जल्दी थम्स अप डालो। Sumiti very good, because they are illit, हाँ काफी सारे लोगों ने पढ़ाई नहीं कर रखी है तो वो डॉक्यूमेंटेशन में फंसते हैं, बिल्कुल सही कह रहे हो। कोलेट्रल मतलब किसी चीज को गिरवी रखना बेटा, ठीक है, लोन लेने के लिए।
ओके, अगेन काफी सारे हमारे बच्चों ने थम्स अप डाल दिया है। ठीक है, तो ये सैंपल पेपर का आपका सेक्शन बी चल रहा है, आगे कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये इसी का ही और क्वेश्चन है, और मतलब ऑप्शनल क्वेश्चन है। How do self help groups help borrowers to overcome the problem of lack of collateral, explain. ठीक है, तो कुछ सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं बेटा। ठीक है, सेल्फ हेल्प ग्रुप कैसे लोगों की हेल्प करते हैं लोन लेने में, वो भी विदाउट कोलेटरल। ठीक है, तो सेल्फ हेल्प ग्रुप मतलब आप ऐसे समझो कुछ लोगों का ग्रुप है, जनरली वुमेन होती हैं। ठीक है, तो सेल्फ हेल्प ग्रुप आप ऐसे मानो कुछ ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव लोगों का ग्रुप है जिसमें ग्रुप के सारे लोग अपने पैसों को धीरे धीरे करके जोड़ते हैं। ठीक है, तो कुछ लोगों का ग्रुप जिसमें लोग फंड्स डाल के अपने पैसों को सेव कर रहे हैं। ठीक है, तो सेल्फ हेल्प ग्रुप के लोग कैसे लोगों की हेल्प करते हैं लोन लेने में विदाउट कोई चीज गिरवी रखे, कोलेटरल रखे। ठीक है, चलो आ, तो पॉइंट वन क्या है, अगर आप सेल्फ हेल्प ग्रुप एसएचजी में से जाके लोन लोगे तो आपको कंपैरेटिवली कम इंटरेस्ट में लोन मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर आप बैंक में जाते हो तो आपको बहुत ज्यादा हाई इंटरेस्ट में लोन पे करना पड़ेगा। सेल्फ हेल्प ग्रुप के पास जाओगे तो आप टाइमली लोन मिल जाएगा, लोन भी मिल जाएगा, इंटरेस्ट रेट भी कम होगा। ठीक है, नेक्स्ट सेल्फ हेल्प ग्रुप के जो लोग हैं ना, ये लोग रेगुलरली पैसों को सेव करते रहते हैं, जिसके वजह से अगर किसी को अचानक से लोन लेना हो तो उनके लिए बहुत आसान होता है उनको लोन देना। Next, members can take small loan. अगर आप मेंबर हो सेल्फ हेल्प ग्रुप के तो आप छोटा मोटा लोन ले सकते हो, आपसे कोई नहीं कहेगा कि कोई चीज गिरवी रखो या कोलेट्रल दो। ठीक है, कई बार क्या होता है, मान लो किसी मेंबर को कोई बहुत बड़ा लोन लेना है, ठीक है, कोई बहुत बड़े अमाउंट का लोन लेना है, पर उनके पास कोई सामान नहीं है बैंक में जाके कोलेट्रल देने का, तो ऐसे में पता है क्या होगा, सेल्फ हेल्प ग्रुप के लोग, मतलब वो जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है वो सेल्फ हेल्प ग्रुप भी बैंक से जाके अपने नाम पर लोन ले सकता है। ठीक है, अगर मान लो कोई सेल्फ हेल्प ग्रुप है जो तीन साल से बढ़िया तरीके से काम कर रहे हैं, बैंक को बिल्कुल परेशान नहीं कर रहे, तो ऐसे में सेल्फ हेल्प ग्रुप को ही लोन मिल जाएगा, और अगर इनको लोन मिल जाता है फिर ये अपने मेंबर्स की हेल्प कर देंगे। तो ये कुछ तरीके हैं जिसके थ्रू सेल्फ हेल्प ग्रुप के लोग जो है लोगों की हेल्प करते हैं आ, अगर उनको लोन लेना हो तो। ठीक है, क्लियर हो गया? अरे वाह, इस बार तो बहुत जल्दी थम्स अप भेज दिया, ये क्वेश्चन एक्स्ट्रा क्लियर हो गया आप बच्चों को। ओके चलो, तो काफी सारे थम्स अप्स आप बच्चों ने डाल दिए हैं कमेंट सेक्शन में, सबको क्लियर हो गया है। आगे बढ़ते हैं। ठीक है, सुष्मिता, संजीत, रुद्र, सबको क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलो अब इस क्वेश्चन को हम लोग आ, समझ लेते हैं। अगेन आपका थ्री मार्कर क्वेश्चन चल रहा है। Tribal peasants interpreted the message of Mahatma Gandhi and the idea of Swaraj in another way and participated in the non-cooperation movement differently. Justify the statement. ठीक है, अगेन नेशनलिज्म इन इंडिया में हमने कवर कर रखा है। आ, तो आपसे बोला जा रहा है कि जो ट्राइबल पेजेंट्स हैं, मतलब जो ट्राइब के लोग हैं, उन्होंने गांधी जी के मैसेज का कुछ और ही मतलब निकाल लिया और उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में कुछ अलग तरीके से पार्ट लिया। ओके, तो इस सेंटेंस को थोड़ा जस्टिफाई करो, ये आपसे बोला जा रहा है। ठीक है, तो पॉइंट वन, जैसे अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करें, आंध्र प्रदेश में जो ग्यूडम हिल्स में जो लोग रहते थे, इन्होंने वायलेंस यूज करना स्टार्ट करा। ठीक है, गांधी जी के बारे में और कुछ नहीं तो हम सारे, हम सबको ये पता है कि गांधी जी जो हैं वो वायलेंस को हेट करते थे, हमेशा उन्होंने कहा नॉन वायलेंट तरीके से लड़ाई करो। पर आंध्र प्रदेश के लोग क्या कर रहे थे, ये लोग मिलिटेंट गोरिल्ला मूवमेंट कर रहे थे। ठीक है, गोरिल्ला मूवमेंट का क्या मतलब होता है, छोटे छोटे ग्रुप्स बना के सामने वाले लोगों के ऊपर छुप छुप के अटैक करना। तो ये लोग ऐसा कर रहे थे, मतलब वायलेंस को यूज कर रहे थे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के नाम पर। Next, they were against colonial policies, colonial policies के खिलाफ थे वो। ठीक है, मतलब ब्रिटिशर्स जो भी पॉलिसीज बनाते थे उन पॉलिसीज के स्ट्रिक्टली खिलाफ थे वो। ठीक है, देयर लाइवलीहुड वाज अफेक्टेड, उनको ऐसा लगता था, जो कि मतलब सही भी लगता था। ब्रिटिशर्स के आने से पहले क्या था, ट्राइबल्स का पूरा हक होता था फॉरेस्ट के ऊपर, जब मर्जी फॉरेस्ट के अंदर चले जाते थे, अपने कैटल्स को साथ में लेके जाते थे, पेड़ पौधों से फ्रूट्स वेजिटेबल सब कुछ निकाल के बाहर आते थे। पर ब्रिटिशर्स के आने के बाद क्या हुआ, उनको हर एक चीज करने से पहले परमिशन लेनी पड़ती थी। ठीक है, तो अब उनको ऐसा लगने लगा कि हमारा जो लाइवलीहुड है, हमारा जो लाइफस्टाइल है, वो ब्रिटिशर्स के आने के वजह से इफेक्ट हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट, ऐसे में इनके एक लीडर थे एल्योरी सीताराम राजू। ठीक है, इन्होंने पता है लोगों से कहना स्टार्ट करा कि गांधी जी कुछ मामलों में सही हैं। ठीक है, जैसे गांधी जी की तरह इन्होंने भी अपने लोगों से कह, कहना स्टार्ट करा कि आप लोग खादी के कपड़ों को पहना करो, ठीक है, ड्रिंकिंग की आदत को छोड़ दो, अल्कोहल को मना करो, ये सब कहा। पर एट द सेम टाइम उन्होंने ये भी कहा, यहाँ पे एक गलत चीज उन्होंने कह दी कि अगर हमें ब्रिटिशर्स से आजादी चाहिए तो हमको फोर्स यूज करना पड़ेगा, मारपीट करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे वो गांधी जी के मैसेज को थोड़ा उल्टा ले गए। ठीक है, चलो, और इस दौरान पता है क्या होता था, स्वराज के नाम पे, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के नाम पे जो हमारे ट्राइबल्स हैं वो हर जगह अटैक करते थे, वायलेंस करते थे, बहुत सारे पुलिस स्टेशंस के ऊपर भी अटैक किए गए हैं। चलो, ये क्वेश्चन आ गया सबको समझ कि हमारे ट्राइबल पेजेंट्स ने कैसे गांधी जी के नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के मैसेज का कुछ और ही मतलब निकाल दिया था। जल्दी जल्दी सारे बच्चे थम्स अप डालो, अभी पूरा सैंपल पेपर हमें डिस्कस करना है, जल्दी जल्दी थम्स अप डालो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। हाँ नवीन, क्लियर हो गया बेटा आपको?
ओके, हाँ, ऐप पर भी चल रही है ये क्लास और यूट्यूब पर भी चल रही है। चलो, सारे बच्चों ने थम्स अप डाल दिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Examine the role of political parties in a democratic country. एक डेमोक्रेटिक कंट्री में पॉलिटिकल पार्टी का क्या रोल होता है? क्या रोल होता है मतलब पॉलिटिकल पार्टी के लोगों का क्या फंक्शन होता है एक डेमोक्रेटिक कंट्री में, ये आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, चलो आ, तो फर्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, अगेन ध्यान रखना ये आपका तीन मार्क का क्वेश्चन है, हम तीन चार बहुत बढ़िया पॉइंट लिख दें तो काफी है। ठीक है, या फिर आप ऐसे छोटे छोटे छह पॉइंट्स भी लिख सकते हो। ओके, चलो, तो parties form and run the government. Democracy में क्या होता है, पार्टी के लोग ही गवर्नमेंट को बनाते हैं and they also run the government. ठीक है, next, party play a decisive role in policies for the country. Party के लोग क्या करते हैं, कंट्री के लिए पॉलिसीज बनाते हैं, डिसीजंस लेते हैं हमारे कंट्री के लिए। नेक्स्ट, ये लोग लीडर्स को रिक्रूट करते हैं, लीडर्स को काम पे लगाते हैं और उनको ट्रेन करते हैं कि कैसे बेटर लीडर बनना है। ठीक है, हमें अक्सर ऐसा लगता है कि डेमोक्रेसी में क्या है, जो पार्टी जीत जाती है वही बढ़िया, बाकी सारी पार्टीज बेकार हैं। ऐसा नहीं है। डेमोक्रेसी में अगर कोई पार्टी हार जाए तो हम उनको कहते हैं ऑपोजिशन पार्टी। अब ऑपोजिशन पार्टी के लोगों का क्या काम होता है, गवर्नमेंट के ऊपर नजर रखना। ठीक है, ये देखना कि गवर्नमेंट कोई बेकार कानून तो नहीं बना रही, कहीं सिटीजन्स को परेशान तो नहीं कर रही। ठीक है, गवर्नमेंट की गलतियां बताना पब्लिक को, ये सब करना ऑपोजिशन का बहुत ही एक इंपॉर्टेंट काम होता है। पार्टीज के वजह से क्या होता है, एक पब्लिक का, जनता का एक ओपिनियन बनने लगता है। ठीक है, नेक्स्ट, जो पार्टी के लोग हैं ये लोग हमारे लिए अलग अलग वेलफेयर स्कीम्स बनाते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ फंक्शंस हैं हमारे पॉलिटिकल पार्टीज के। तो आप डेमोक्रेटिक कंट्री में देखोगे कि पॉलिटिकल पार्टी के लोग ये इंपॉर्टेंट फंक्शन, ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ओके, चलो जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। हाँ, खुशी ने लिख दिया क्लियर है। ओके जुनैद गुड इवनिंग बेटा। भावना क्लियर हो गया है, वेरी गुड। ठीक है, काफी सारे बच्चों ने थम्स अप डाल दिया है, सारे बच्चे ध्यान से अच्छे से सुन रहे हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। अब हम लोग पहुंच गए हैं अपने सेक्शन सी तक। ठीक है, सेक्शन ए हो गया, सेक्शन बी हो गया, सेक्शन सी के जो क्वेश्चन है, अब यहाँ पे फाइव मार्क का क्वेश्चन है। ठीक है, एक क्वेश्चन आपका फाइव मार्क का होगा। सेक्शन सी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन क्या है आपका, Democracy's ability to generate its own support is itself an outcome that cannot be ignored. ठीक है, तो डेमोक्रेसी में क्या होता है, डेमोक्रेसी में लोग खुद ही सपोर्ट करने लग जाते हैं कि हाँ डेमोक्रेसी बहुत ही बढ़िया है। Support the statement with examples. तो बेसिकली आपको क्या करना है, डेमोक्रेसी की अच्छी अच्छी चीजें लिख देनी है, ठीक है, कैसे लोगों का, ठीक है, कैसे पब्लिक के हाथ में ज्यादा पावर रहता है डेमोक्रेसी में, ये आपको पॉइंट्स में समझा देना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो अगर हम पहले पॉइंट की बात करें तो डेमोक्रेसी बढ़िया क्यों है? डेमोक्रेसी में कुछ रूल्स होते हैं, कुछ रेगुलेशंस होते हैं जो कि लोगों को फॉलो करने पड़ जाते हैं, ठीक है। जैसे अगर मैं बात करूं डिक्टेटरशिप, हिटलर की बात करें तो हिटलर थोड़ी कोई रूल या रेगुलेशन मान के चलते थे, वो अपनी चलाते थे। डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि हम लोग रूल्स एंड रेगुलेशंस को मानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, हर एक सिटीजन के पास राइट है कि वो डिसीजन मेकिंग को एग्जामिन करें, कि वो पता लगाएं कि डिसीजन मेकिंग कैसे चल रही है हमारे कंट्री में। तो मतलब सिटीजन के हाथ में ये पावर भी है कि वो पता लगाएं कि डिसीजन मेकिंग कैसे हो रही है कंट्री में, ठीक है। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है अकाउंटेबल होती है, ठीक है। अकाउंटेबल मतलब अगर उन्होंने कुछ गलत करा तो उनको हमें जवाब देना पड़ेगा, कुछ सही करा तो हम उनकी तारीफ करेंगे। अकाउंटेबल मतलब उनको हमें आंसर देना पड़ेगा जो भी वो चीज करते हैं, ठीक है। लेजिटिमेट मतलब एकदम प्रॉपर लीगल गवर्नमेंट होती है। ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट, ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट मतलब ये लोग जो कुछ भी करें हम लोग पता लगा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि हमसे छुप के हमें बिना बताए ये कोई काम कर देंगे, ठीक है। People have right to choose their rulers, हम लोग अपने रूलर्स को, अपने लीडर्स को खुद इलेक्ट करते हैं, ठीक है। डेमोक्रेसी में क्या होता है, राइट टू इंफॉर्मेशन है। अगर आपको लगता है कि गवर्नमेंट के बारे में और जानना है, गवर्नमेंट के फंक्शंस के बारे में और समझना है, तो राइट टू इंफॉर्मेशन के थ्रू आप लोग गवर्नमेंट के अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के बारे में और अच्छे से समझ सकते हो, ठीक है। A democratic government is people's own government. Democratic government क्या होता है, हम लोगों की ही गवर्नमेंट है। अपना संविधान, अपना कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे ही तो स्टार्ट होता है, we the people of India. तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में हम लोगों के हाथ में सारी पावर रहती है। तो ये कुछ फायदे हैं डेमोक्रेसी के जो कि आपको आ, इस आंसर में लिख देना है, ठीक है। जल्दी जल्दी बताओ, सबको क्लियर है? जीनत क्लियर है? जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो अगर क्लियर है तो, फिर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। ओके, चलो, काफी सारे थम्स अप, खुशी को भी क्लियर हो गया है। चलो, सारे बच्चों ने थम्स अप डाल दिया कमेंट सेक्शन में, ऐसे में मैं आगे बढ़ रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, ये और वाला क्वेश्चन है, और मतलब आप चाहो तो ये क्वेश्चन कर सकते हो या फिर आप एग्जाम में इस क्वेश्चन को कर सकते हो। इस क्वेश्चन को भी डिस्कस कर लेते हैं। आ, वैसे तो इन दोनों क्वेश्चंस में अभी मैं ये क्वेश्चन पढ़ती हूँ, पहला वाला क्वेश्चन एकदम सीधा है, डायरेक्ट आप उसे संभाल पाओगे। इस क्वेश्चन को भी हम डिस्कस कर लेते हैं क्या है, ठीक है। There is an overwhelming support For the idea of democracy in South Asia, support the statement with examples. आपसे कहा जा रहा है कि अगर हम लोग साउथ एशिया की बात करें, एशिया का जो सदर्न हिस्सा है वहां की बात करें, तो वहां पे ज्यादातर लोग डेमोक्रेसी के आइडिया को सपोर्ट करते हैं। ठीक है, उनको लगता है कि हाँ बहुत ही बढ़िया चीज है डेमोक्रेसी, हम डेमोक्रेसी स्टार्ट कर देते हैं। तो आपको इस सेंटेंस को सपोर्ट करते हुए कुछ पॉइंट्स को लिखना है। ठीक है, तो पॉइंट वन, साउथ एशिया के लोगों को डेमोक्रेसी क्यों पसंद है? क्योंकि उनको पता है कि डेमोक्रेसी में लोगों के हाथ में पावर रहती है। ठीक है, next, countries from South Asia, South Asia के लोग ऐसा चाहते हैं कि जो हमारे लोग हैं, जो पब्लिक हैं, उनको अलग-अलग हक मिले। हम चाहते हैं कि हमारे हाथ में राइट्स रहें, इसीलिए हम लोग डेमोक्रेसी को सपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट, हमको ये भी पता है कि अगर हम लोग डेमोक्रेसी लेके आएंगे तो हम अपने लीडर्स को खुद इलेक्ट करेंगे। ओके, हमें पता है कि अगर हम डेमोक्रेसी लेके आएंगे तो हम सिटीजन्स को रिस्पेक्ट दी जाएगी, हमको आजादी दी जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट, ये जो ये जो फिफ्थ पॉइंट है ये आपका थोड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम साउथ एशियन कंट्रीज की बात करें, इवन अगर हम इंडिया की बात करें, तो हमारे जैसे कंट्रीज में ना बेटा डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है। जैसे अगर मैं आप बच्चों की ही बात करूं तो हम सारे लोग अलग-अलग रिलीजन, अलग कास्ट, कम्युनिटीज, कल्चर को फॉलो करते हैं, अलग-अलग स्टेट्स के हैं हम लोग, है ना। तो हमारे कंट्रीज में डाइवर्सिटी थोड़ी ज्यादा है और ऐसी कंट्रीज जहां पे डाइवर्सिटी थोड़ी ज्यादा रहती है वहां पे डेमोक्रेसी बेस्ट रहता है, क्योंकि सबकी आवाज सुनी जाती है डेमोक्रेसी में। ठीक है, हम लोग डिस्कशंस बहुत सारे करते हैं। ऐसा नहीं कि जैसे डिक्टेटरशिप में होता है ना, हिटलर को जो बढ़िया लगा हिटलर ने कर दिया, नहीं, डेमोक्रेसी में कुछ भी करने से पहले बहुत ज्यादा डिस्कशन होती है, जिसकी वजह से डिले हो जाता है, हमने पढ़ रखा है ये, देरी हो जाती है डिसीजन तक आने तक, पर जो डिसीजन लेते हैं वो उसके गलत होने के चांसेस कम हो जाते हैं। ठीक है, ऐसा होता है अपने इंडिया में होता है। ठीक है, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान, जो भी साउथ एशियन कंट्रीज दिमाग में आए वो सब आपके एग्जाम्पल्स में आ जाएंगे। ओके, चलो जल्दी जल्दी, अमन ने लिखा है मामला क्लियर हो गया है, चलो बहुत ही बढ़िया, जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ये सारे अभी फाइव मार्कर क्वेश्चन चल रहे हैं। ओके, हाँ, सबने थम्स अप डाल दिया, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप बच्चों का ये, Examine the role of information technology in stimulating the process of globalization. आपसे पूछा जा रहा है आईटी, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का क्या रोल है ग्लोबलाइजेशन को बढ़ाने में। ग्लोबलाइजेशन समझते हो आप लोग, जैसे आज के डेट में हम ऐसा कह सकते हैं कि हम सारी जो कंट्रीज हैं हम लोग कनेक्टेड हैं, ठीक है, हम लोग एक दूसरे के कल्चर को समझते हैं, ठीक है, हम हम सारे लोग इंटरकनेक्टेड हैं, तो इसी चीज को ग्लोबलाइजेशन कहते हैं। मतलब पूरे ग्लोब में जितनी भी कंट्रीज हैं हम सारे लोग कनेक्टेड हैं।
तो ग्लोबलाइजेशन में आईटी का, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक बहुत ही बड़ा हाथ रहा है। इस चीज को आप समझाओ, इस क्वेश्चन में ये कहा जा रहा है। ठीक है, तो अगर हम पहले पॉइंट को देखें, technology has been changing rapidly. ठीक है, एक पॉइंट ये है कि हमें पता है कि टेक्नोलॉजी बहुत जल्दी बदल रही है, है ना। और टेक्नोलॉजी में ही आ जाता है कम्युनिकेशन करने के अलग-अलग तरीके, जैसे कि टेलीग्राफ, टेलीफोन, ठीक है, आपके जो मोबाइल फोन्स हैं, जो फैक्स मशीन्स हैं, ये सब एक तरीके हैं, मेथड्स हैं जिसके थ्रू हम अलग-अलग कंट्रीज के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, टेक्नोलॉजी के वजह से हम लोग रिमोट एरियाज में भी बातचीत कर सकते हैं। नॉर्मली रिमोट एरियाज मतलब जो बहुत दूर हैं, जहां तक पहुंचना मुश्किल है, वहां पे पहले के टाइम पे तो कहाँ बातचीत होती थी। आज के टाइम पे क्योंकि हमारे पास टेक्नोलॉजी है, क्योंकि आईटी है, हम लोग कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। हमने सैटेलाइट कम्युनिकेशन डिवाइसेस बना ली हैं, सैटेलाइट को भी बहुत बढ़िया तरीके से डेवलप कर दिया है। आज के डेट में कोई भी ऐसा फील्ड नहीं है, ठीक है, कोई भी ऐसा एरिया नहीं है जहां पे कंप्यूटर्स नहीं है। ठीक है, स्पेशली अब तो क्योंकि कोविड टाइम चल रहा है, सब कुछ टेक्नोलॉजी के ऊपर और डिपेंडेंट होता जा रहा है, तो आज के डेट में कोई भी एक ऐसी फील्ड नहीं है जिसको देख के लगे कि इसमें तो कंप्यूटर यूज ही नहीं होता। ठीक है, इजीली हम लोग इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं इंटरनेट से। तो अगर आपको मान लो नेशनलिज्म इन इंडिया का कोई क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा, कोई डाउट है, तो कितना इजी है आप बच्चों के लिए, नेट पे जाओ सब कुछ मिल जाता है, है ना, सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। ठीक है, ईमेल, वॉइस मेल, ये सारी चीजें भी कर पाना हमारे लिए सुपर इजी हो गया है। तो हम लोग कह सकते हैं, इतने पॉइंट्स देखने के बाद हम लोग डेफिनेटली कह सकते हैं कि हाँ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा है ग्लोबलाइजेशन में। ओके, चलो जल्दी से बताओ, यहाँ तक क्लियर है हमारे सारे बच्चों को? जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो कमेंट सेक्शन में। हाँ, हमारे बच्चे क्या कह रहे हैं, ऑल सेट, ऑल क्लियर हो गया, चलो वेरी गुड, क्रिस्टल क्लियर है सुष्मिता, बहुत बढ़िया। जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ओके, सबने थम्स अप डाल दिया है, वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। खुशी को भी आ गया सब समझ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, ये इसी क्वेश्चन का और है। ठीक है, या तो आप ये क्वेश्चन करो या फिर आप इस क्वेश्चन को कर लो। ठीक है, assess the impact of globalization on India and its people. इस क्वेश्चन का क्या मतलब है, ग्लोबलाइजेशन का क्या इफेक्ट है इंडिया के लोगों पर, ये आपसे पूछा जा रहा है। ग्लोबलाइजेशन की वजह से इंडिया के ऊपर क्या असर पड़ रहा है, ये आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, तो ग्लोबलाइजेशन की वजह से क्या हो रहा है, हमारे जो कंज्यूमर्स हैं, ठीक है, मार्केट में जो भी कंज्यूमर्स हैं, अब उनके पास मोर चॉइसेस हैं। ठीक है, अब उनके पास अलग-अलग टाइप के प्रोडक्ट्स हैं मार्केट में, तो अब उनके पास मोर चॉइसेस आने लग गए। हमारा जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, ठीक है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, वो भी ग्लोबलाइजेशन के वजह से और बढ़ने लगा है और इंक्रीज होने लगा है।
अब हमारे कंट्री में क्या होता है, अलग अलग मल्टीनेशनल कंपनीज, एमएनसीज आके इन्वेस्टमेंट करती हैं, ठीक है। तो सेल फोन्स, ऑटोमोबाइल्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, ऐसे अलग अलग एरियाज में फॉरेन कंट्रीज या फिर एमएनसीज आके इन्वेस्टमेंट कर रही हैं। नए जॉब क्रिएट हो रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट जो है वो और बढ़ता जा रहा है, नए नए जॉब्स क्रिएट हो रहे हैं, ठीक है। Some local companies that supply raw material have also benefited. अगर एमएनसी का डेवलपमेंट होगा तो कोई ऐसी कंपनी जो कि एमएनसी की हेल्प कर रही है, उनको रॉ मटेरियल प्रोवाइड कर रही है, उनका भी डेवलपमेंट होगा, ठीक है। तो ये एक और क्वेश्चन हम लोगों ने कवर कर लिया। ये भी सेम ग्लोबलाइजेशन से ही रिलेटेड था कि इंडिया में क्या इंपैक्ट रहा है ग्लोबलाइजेशन का। अच्छा, इस बार तो सारे बच्चों ने पूछने से पहले ही थम्स अप डाल दिया, वेरी गुड। अमन, रुद्र, भावना, दिलीप, अखिलेश, अखिलेश हाय बेटा, ओके, सबने थम्स अप डाल दिया, वेरी गुड, ठीक है। इसमें थोड़े से और पॉइंट्स को जल्दी से कवर कर लेते हैं। आ, हाँ, वैसे आप लोग कमेंट सेक्शन में बता चुके हो कि अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाता है जब ग्लोबलाइजेशन होता है, ठीक है। जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है वो एक्सपैंड होने लगता है। हमारे अंदर जो, हमारे कंट्रीज के अंदर जो लेबर लॉज हैं वो फ्लेक्सिबल बन जाते हैं, ठीक है। हमारी जो कंपनीज हैं उनको भी बहुत ज्यादा फायदा होता है ग्लोबलाइजेशन के वजह से, ठीक है। तो हमारे इंडिया की जो कुछ लार्ज कंपनीज हैं, टाटा मोटर्स, इंफोसिस, ये सब एमएनसीज बन पा रहे हैं ग्लोबलाइजेशन के वजह से, ठीक है। तो बेसिकली ग्लोबलाइजेशन के वजह से हमारे इंडिया में जो कुछ भी हो रहा है, जो भी फायदे हो रहे हैं, वो सारी चीजें आपको इस आंसर में लिख देना है। ओके, चलो, काफी सारे थम्स अप्स मुझे दिख गए हैं कमेंट सेक्शन में। आगे बढ़ते हैं। अभी आपका सेक्शन डी है बेटा, और सेक्शन डी आपका केस बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। केस बेस्ड मतलब आपको एक कहानी बताई जाएगी, कुछ एक पैराग्राफ दिया होगा, उस पैराग्राफ को हमें पढ़ना है और फिर हमें अपने क्वेश्चंस को आंसर करना है, ठीक है। तो आप लोग वैसे आराम से घर में बैठ के एक एक लाइन को पढ़ना, मैं अभी ओवरऑल आपको जस्ट बता देती हूँ कि इस पैराग्राफ में क्या कहा जा रहा है, ठीक है। It is said of passive resistance, ठीक है। यहाँ पे बात हो रही है सत्याग्रह की, कि सत्याग्रह एक पैसिव रेजिस्टेंस है, मतलब एक वीक फोर्स है, कमजोर फोर्स है, ठीक है। आपसे कहा जा रहा है कि सत्याग्रह की अगर हम बात करें तो वो एक पैसिव रेजिस्टेंस है, ऐसा कुछ लोग कहते हैं, ठीक है। This power is not passive resistance, पर ये गलत है, ये पैसिव रेजिस्टेंस नहीं है। इनफैक्ट ये एक इंटेंस एक्टिविटी है, पैसिव का एकदम ऑपोजिट है, ठीक है। साउथ अफ्रीका में जब सत्याग्रह हुआ था तो वहां के लोग बहुत ज्यादा एक्टिव थे, ठीक है। सत्याग्रह एक फिजिकल फोर्स नहीं है, हम लोग फिजिकली मारपीट तो नहीं करते हैं सत्याग्रह में, ठीक है। पर सत्याग्रह में ये कहा जाता है कि आप जिस भी इंसान से लड़ रहे हो, ठीक है, जो भी इंसान आपको परेशान कर रहा है, हम ये भी नहीं चाहेंगे कि उस इंसान का बुरा हो। हम सत्याग्रह में बस ये चाहते हैं कि विदाउट नॉन वायलेंस हम सामने वाले इंसान को समझा दें कि उसकी गलती क्या है। ओके, सो ये सत्याग्रह के बारे में आपको बताया जा रहा है।
ठीक है, नेक्स्ट आपको इसमें ये भी बताया गया है कि नॉन वायलेंस जो है सुप्रीम धर्म है, नॉन वायलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। गांधी जी अक्सर ऐसा कहा करते थे कि जो ब्रिटिशर्स हैं, ब्रिटिशर्स की अगर हम बात करें तो वो हमेशा लड़ाई के लिए तैयार रहते हैं। ठीक है, the British worship the war god, वो वॉर गॉड को वर्शिप करते हैं, इसका मतलब हमेशा लड़ाई के लिए तैयार रहते हैं, कुछ हो जा, हो जाता है तो जल्दी से वेपन्स को उठा लेते हैं। हम इंडियंस ऐसे नहीं है, हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस जो हमारे इंडिया के लोग हैं, हम लोग कभी वेपन्स को नहीं उठा उठाते, क्योंकि हम हम लोगों का विश्वास है कि हम लोग नॉन वायलेंस को फॉलो करेंगे। ठीक है, तो अगेन आप लोगों को इन डिटेल इस पैराग्राफ को पढ़ना है, मैंने आपको ओवरऑल बता दिया कि क्या बातचीत चल रही है इसमें। अब हम जल्दी से क्वेश्चंस को देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा, why did Gandhi ji considered non violence as supreme dharma. ठीक है, गांधी जी को ऐसा क्यों लगा कि नॉन वायलेंस सबसे बढ़िया चीज है? ठीक है, गांधी जी ने ना नॉन वायलेंस को एक फिलोसफी की तरह लाइफ में अपना लिया था। उन्होंने समझ लिया था कि ये एक चीज है जो मैं अपने लाइफ में विथ फुल डेडिकेशन फॉलो करूंगा। ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू हिम वो अक्सर ऐसा कहते थे कि नॉन वायलेंस कमजोर लोगों के लिए नहीं है। ठीक है, it is a weapon which can be tried by all. ऐसा नहीं है कि नॉन वायलेंस कमजोर लोगों के लिए नहीं, ये एक ऐसा वेपन है जो कि सारे लोग, इंडिया के सारे लोग ट्राई कर सकते हैं, अपना सकते हैं। ओके, इसे देखकर सुमिति ने लिखा है, इसे देखकर इंग्लिश के एग्जाम की याद आ गई। हाँ, इंग्लिश में भी बेटा ऐसे क्वेश्चंस आएंगे आपके। चलो next, how was Gandhian Satyagraha taken by people who believed in his philosophy. ऐसे लोग जो गांधी जी के फिलोसफी के ऊपर विश्वास करते थे, उन्होंने सत्याग्रह में कैसे पार्ट लिया, उनका क्या से था गांधीयन सत्याग्रह के बारे में। ठीक है, तो नेक्स्ट इसमें आपको ये बताया जा रहा है कि सत्याग्रह में अगेन कहा जाता है कि हम ये नहीं चाहते कि किसी के साथ बुरा हो जाए, किसी को मार दें, किसी को पीट दें, नहीं। हम लोग सत्याग्रह में चाहते हैं कि हम लोग ट्रूथ के पावर, सच्चाई की पावर के थ्रू सामने वाले इंसान को समझा दें। ठीक है, इसमें आप लोग थोड़े एक्स्ट्रा पॉइंट्स को लिख सकते हो। आप इसमें ये कह सकते हो आ, कि कैसे बहुत सारे लोगों ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में पार्ट लिया, गांधी जी के अलग अलग सत्याग्रह में पार्ट लिया था, क्योंकि वो सब नॉन वायलेंस के ऊपर विश्वास रखते थे। ठीक है, Why was Gandhian Satyagraha considered as a novel way of uh, to resist injustice? Gandhi ji के सत्याग्रह के तरीके को हम बहुत बढ़िया मेथड क्यों मानते हैं? नोवल मतलब अच्छा तरीका क्यों मानते हैं? ठीक है, क्योंकि इसमें कहा जाता है कि हम लोग लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे, नॉन वायलेंस नहीं करेंगे। ठीक है, it could be done by appealing to the conscience of the oppressor. जो सामने वाला इंसान आपको परेशान कर रहा है, आप उसको भी कुछ अच्छा सिखा सकते हो इसके थ्रू। ठीक है, इसमें आप सच्चाई के थ्रू, ट्रुथ के थ्रू सामने वाले इंसान को समझा देते हो। तो ये सारे पॉइंट्स आप लोग इसमें लिख देना। ठीक है, टू मार्क का क्वेश्चन है, आप तीन पॉइंट लिखोगे, it's more than enough. Okay, हाँ, जो भी बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं सबको गुड इवनिंग।
ठीक है, Sanjay good evening, okay Sachin ने ओके मैम लिख दिया, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगेन एक और पैराग्राफ है, आ, आप लोग इसे रीड कर सकते हो, मैं आपको थोड़ा बहुत बता देती हूँ इसमें क्या है। इसमें आपको पर्सनल कम्युनिकेशन के बारे में बताया, पर्सनल कम्युनिकेशन मतलब दो लोग आपस में बातचीत करते हैं, और मास कम्युनिकेशन के बारे में बताया, जैसे रेडियो चैनल्स, टीवी चैनल्स, इन सब के बारे में भी आपको बताया गया है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें आ, मेल के बारे में काफी कुछ बताया, पोस्टल मेल के बारे में भी आपको काफी कुछ बताया है। अच्छे से आप लोग रीड कर लेना, मैंने आपको ओवरऑल बता दिया क्या क्या है। क्वेश्चंस को हम लोग आ, जल्दी से देख लेते हैं, ठीक है। तो examine the role of the Indian postal network. Indian postal network से हम लोगों की क्या, हमें क्या मदद मिली है, ठीक है, उनका क्या फंक्शन रहा है। तो इंडियन पोस्टल नेटवर्क, ठीक है, मतलब लेटर्स जो हम पोस्ट वगैरह करते हैं, उससे क्या है, हम लोग अच्छे से कम्युनिकेशन कर पा रहे हैं, ठीक है। इंडिया में अलग अलग एरियाज में अच्छे से कम्युनिकेशन हो पा रहा है, जिससे इंडिया में डेवलपमेंट हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट, इंडियन पोस्टल नेटवर्क में अलग अलग फैसिलिटीज हैं, जैसे कि speed post, business post, registered post, ordinary post, ये सारी चीजें हमें हमारे पोस्टल नेटवर्क से मिलती हैं, ठीक है। तो ये आप बच्चों का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि मास कम्युनिकेशन और पर्सनल कम्युनिकेशन में फर्क बताओ। पर्सनल कम्युनिकेशन मतलब अगर दो लोग आपस में बातचीत कर रहे हैं तो वो पर्सनल कम्युनिकेशन है। मास कम्युनिकेशन मतलब कोई ऐसा कम्युनिकेशन जो सबको बताया जा रहा है, जैसे अगर कुछ रेडियो में अनाउंस कर दिया, कुछ न्यूज़पेपर में आ गया, तो उसको हम मास कम्युनिकेशन कहते हैं। पर्सनल कम्युनिकेशन मतलब अगर आपका या आपकी कोई दोस्त कॉल कर रही है आपको और आप फोन उठा लेते हो, बातचीत कर लेते हो, तो वो पर्सनल कम्युनिकेशन है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, कम्युनिकेशन हमारे कंट्री के लिए, नेशन के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, ठीक है। तो कम्युनिकेशन आज के डेट में हम लोग टेलीफोन, टीवी, फिल्म, इंटरनेट, इन सारी चीजों को यूज करके कम्युनिकेट करते हैं। बुक्स, मैगजीन, न्यूज़पेपर, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। कम्युनिकेशन से क्या होता है, वर्ल्ड में अलग अलग countries they are coming closer together, हम लोग और अच्छे से कनेक्ट कर पा रहे हैं। एक तो हमारी नॉलेज भी बढ़ रही है और ऑफ कोर्स एक एंटरटेनमेंट का जो फैक्टर है वो भी इंक्रीज हो रहा है कम्युनिकेशन के वजह से। चलो, तो ये आपका लास्ट सेक्शन है बेटा, सेक्शन ई। इसमें हम मैप बेस्ड क्वेश्चन को करने वाले हैं, ठीक है। तो पहले मैं आप बच्चों को क्वेश्चन दिखा देती हूँ, फिर हम लोग मैप में उसे मार्क करेंगे, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन हिस्ट्री का है। इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि किसी ऐसे जगह को मार्क करो जहां पे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद कर दिया गया था क्योंकि बहुत ज्यादा वायलेंस हुआ। तो हमें पता है गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को स्टार्ट करा, ठीक है, बढ़िया चल रहा था मूवमेंट। उसके बाद हम लोग बहुत ज्यादा मारपीट कर लेते हैं, चौरी चौरा इंसिडेंट होता है यूपी में, पुलिस स्टेशन के ऊपर पहले तो पत्थर फेंकते हैं, फिर जला देते हैं, तो बहुत ज्यादा वायलेंस होता है। गांधी जी को बहुत बुरा लग जाता है। गांधी जी कहते हैं कि ऐसे में मुझे ये मूवमेंट चलाना ही नहीं, ठीक है, बंद कर देते हैं। ये चौरी चौरा में होता है यूपी में, ठीक है। तो मैप उठा लो आप लोग भी, एटलस को खोल लो साथ में, ठीक है। तो यूपी में यहाँ पे जो एरिया है ये आपका चौरी चौरा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उसी मैप पे आपसे कहा जा रहा है कि नमरूप थर्मल प्लांट को मार्क करो, या फिर और का क्वेश्चन है, या फिर नोएडा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क को आप मार्क करो, राजा सांसी श्री गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को भी मार्क करो, ठीक है। तो इन तीनों एरियाज को मार्क करने के लिए कहा है, जल्दी से देख लेते हैं। आसाम में आपका नामरूप थर्मल पावर प्लांट है, नोएडा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क यहाँ पे है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट अमृतसर में आप देखोगे कि श्री गुरु राम दास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ठीक है। सो ये मैंने आपको मैप भी दिखा दिया, ये आपके इस टाइप के मैप बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो ये आप बच्चों का सैंपल पेपर था, ठीक है। तो आई होप अब आपको सारे क्वेश्चंस सुपर इजी लग रहे हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो तो रीच आउट बेटा, बताना, हम लोग फ्यूचर क्लासेस में क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो सीबीएसई ने फिलहाल आपको यही सैंपल पेपर दिया है। आ, ये सारे क्वेश्चंस ऑफ कोर्स इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप लोग प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। बाकी हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में अपने term 2 की तैयारी को कंटिन्यू करते रहेंगे, ओके। चलो, so that's it for today, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर।